नमस्कार। संतान के व्यक्तित्व को मुखरित करने वाले सम्मानित अभिभावकगण, मैं संतोष श्री अरविंदो सोसाइटी के प्रतिनिधि के रूप में आप सभी का अभिवादन करती हूँ एवं अभिनंदन करती हूँ। और साथ ही उन व्यूअर्स का, सजेशन देने वालों का, कमेंट करने वालों का, प्रॉब्लम उठने की सॉल्यूशन करने वालों का, वक्तव्य में ऐसा क्यों कहा, ऐसा जानने के इच्छुक इच्छुक अपने सभी व्यूअर्स का आभार प्रकट करती हूँ। बालक में श्री अरविंदो सोसाइटी का ध्येय सदैव एक स्वस्थ और सामाजिक स्वस्थ और विकासशील समाज का निर्धारण करना है। कुछ ऐसा निर्माण करता है, चाहता है कि बच्चे का एक स्वस्थ और गतिशीलतापूर्ण विकास विकास हो सके। और उसमें सत्य बात यह है कि बालक की प्रथम पाठशाला परिवार होती है और जो परिवार है, ए, परिवार में आप दोनों यानी पति पत्नी आप और या बच्चे, मतलब अर्थात आप पति पत्नी यानी आपके बच्चे के माता पिता, आपका पूर्ण दायित्व हो जाता है कि आपके बच्चे का चहुमुखी विकास हो, चारों तरफ का विकास हो। और उसके लिए अगर बालक के अंदर अभिव्यक्ति क्षमता है, अभिव्यक्ति स्पष्ट करने की, एक्सप्रेस करने की अगर उसके अंदर क्षमता है, तो एक स्पष्ट आकार ले जाता है, एक अच्छे से आकृति लेकर आता है। तो आज हम केवल आपसे इस विषय पर बात कर रहे हैं कि आप घर का वातावरण या अपना सम, अपना व्यवहार किस प्रकार बनाएं कि बच्चा अपने को भली भांति अभिव्यक्त कर पाए, एक्सप्रेस कर पाए और आप उसके अंदर पूर्ण पूर्ण रूप से सहायक बन सके। और रही केवल घर, आज हम केवल घर के वातावरण की बात करेंगे, बाद में बात करेंगे कि जब बच्चा बाहर निकल जाता है, शिक्षक शिक्षा के प्रति जाता है, समुदाय के प्रति जाता है, उसकी बात हम अगले सेशन में, इसके नेक्स्ट सेशन में करते हैं। तो चलिए आइए, सबसे पहले बच्चे ये सोचिए कि ये बात मुझे कैसे महसूस हुई। कल की बात है कि मेरी दो पोतियां हैं, ग्रैंड डॉटर मेरी दो हैं, एक अभी आठ साल की हुई है, उससे पहले दूसरी पाँच साल की है छोटी। उसने बड़ी वाली ने फटाफट अनाउंस देखा मैंने, बहुत जल्दी जल्दी सारी कहीं चेयर्स को लग रही लगा रही थी, कहीं स्टूल को लगा रही थी, कहीं तौलियों को तौलिए को बिछा रही थी, कहीं चादर को बिछा, चटाई डाली, उसके ऊपर पेपर डाला, फिर उसके ऊपर एक चादर बिछाई और इधर-उधर करके चारों तरफ़ ऐसे करके एक जैसे कि टीवी का टीवी बना दिया। और उसके और उससे करने के बाद उसने पूरे घर में अनाउंसमेंट करती रही, सुनो सुनो सुनो, अभी टीवी न्यूज़ में फोरकास्ट न्यूज़ आने वाली है, वेदर फोरकास्ट की न्यूज़ आने वाली है, आप सभी आ जाएँ। और जैसे ही हम लोग गए, क्योंकि उसकी तैयारी देखी थी हमने, तो हम सब लोग पूरे परिवार के सदस्य उस जगह आकर के बैठ गए। बैठने के लिए जैसे आने लगे, तुरंत ही उसने हमारे नाम के, जैसे ये दादी के नाम का है, ये दादू के नाम का है, ये पापा के नाम का, सबके टिकट बना रखे थे और सबको टिकट देते हुए एक काल्पनिक रूप से पैसे लेते हुए उसने हमको आने की इजाज़त दे दी। और फिर उसने इतने चमत्कारिक ढंग से एक नाट्य रूपांतरित करते हुए इतना अच्छा वेदर फॉरकास्टिंग दी कि किस तरह से रिमझिम बारिश हो रही है, कितने समय से हो रही है, इससे पूर्व कब हुई थी और कब आगे का वेदर कैसा रहेगा। इतने चमत्कारिक ढंग से उसने बताया और साथ-साथ उसने चित्र भी बनाए हुए थे कि और लिखा हुआ था आज की नई खबर, आज की के, की जलवायु, आज की वेदर फॉरकास्टिंग। इतना अच्छा लग रहा था, चारों तरफ़ चित्र दे रखे थे, साथ-साथ छोटे-छोटे गमले भी उसने रखे हुए थे, जिससे कि ऐसा वातावरण लगे कि ये पौधे जलवायु के कारण ही प्रभावित हो रहे हैं। और साथ-साथ उसने हल्की-हल्की सी बीच-बीच में से मुँह से ऐसी आवाज़ निकालती थी जैसे कि वो बारिश की सी धुन हो रही होती है। और उसके बाद सच में चमत्कारिक बात थी। हम मैं ये सोचती रही उसको देख करके इस, और उसी के साथ-साथ छोटी बच्ची ने भी दूसरी तरफ़ जाकर, उससे पहले उसने मेरे से मोर के पंख रखे हुए थे, मोर के पंखों को भली भांति पीछे से इस तरह से बांधा और हाथ में करके मोर के पंख का नृत्य दिखाया। जब उसने ये नृत्य दिखाया तो मैं वास्तव में उन दोनों की कृतियों को देखकर, उनके तरीकों को देखकर सोचती रही कि असली एक्सपीरियंशियल लर्निंग ये है। इस बच्ची ने कभी ये न्यूज़ में वेदर फॉरकास्टिंग देखी, कितने ढंग से उसके दिमाग में कल्पना आई कि मैं क्यों नहीं कर सकती ऐसा, और उसने उसको एक न्यूज़ रिपोर्टर की तरह से इतने अच्छे ढंग से, भले भांति ढंग से एक्सप्रेस कर दिया। छोटी बच्ची ने अपने मयूर के नृत्य के माध्यम से स्वयं को एक्सप्रेस कर दिया और इसने जरा से उसने उसके सामान्य ज्ञान की भी, उसके समय ज्ञान की भी, भौगोलिक ज्ञान की भी, ऐतिहासिक ज्ञान की भी, उसकी विशिष्टताओं को मुखरित कर दिया कि उसके अंदर इतना सारा ज्ञान है। अब तरीका क्या है कि कहीं पर हमें होती है तो अगर हम चाहते कि अरे छोड़ ये सब क्या करता है, कर रही है, तो क्या होता, उसका दमन हो चुका होता। तो इसने हमें कितना कुछ दिखा दिया। और आप देखेंगे श्री अरविंदो सोसाइटी के अध्यापकों के भी कई इस तरह के एक्सपीरियंशियल लर्निंग के आइडियाज़ भी आए हुए हैं, जो कि पुरस्कृत हो चुके हैं, जो कि लागू भी हो चुके हैं। हम लोगों ने उसको अपने विषय पाठ्यक्रम में जगह भी दे दी है। तो ये एक इतनी बड़ी एक्सपीरियंशियल लर्निंग थी और एक बच्चे का अभिव्यक्ति का माध्यम था। अब खैर ये तो बच्चे की बात हो गई। अब मैं अभिभावकों आपसे संबंधित बात कर रही हूँ कि आप एक बात सोचिए कि सोचिए क्या अपने अंदर महसूस कीजिए कि जब आप कहीं किसी विशेष समारोह में जाते हैं, विशेष समारोह क्या, यानी आप किसी चित्रकला प्रदर्शनी में गए, चित्रकला प्रदर्शनी को देखते रहे, फिर आप सोचते हैं या किसी संगीतकार को सुनते हैं, हैं, देखते हैं, सुनते हैं, उसको सम्मानित किया हुआ जाना देखते हैं, गीतकार को देखते हैं, गीतकार को सम्मानित किए जाते हुए देखते हैं, लेखक को देखते हैं, कवि को देखते हैं, किसी नेता को देखते हैं, इन सबको जब देखते हैं और बड़े प्रसिद्ध सर्जन को, डॉक्टर को सम्मानित होते हुए देखते हैं, तो आप कहीं खो से जाते हैं, खोते हुए सोचते हैं, अरे ये सारी प्रतिभा तो मेरे में भी थी, पर बस एक ही मेरे में कमी रह गई कि मैं इसको एक्सप्रेस नहीं कर पाया। क्यों एक्सप्रेस नहीं कर पाया? कि कहीं पर मुझे वर्जनाई थी, आप ऐसा नहीं कर सकते। कभी कहीं पर मुझे धिक्कार था, कहीं पर मेरा उपहास उड़ाया जा रहा था, और तो कहीं कहीं मेरे को आक्षेप, अवरोध लगा दिए जाते थे, अवरोध थे। तो क्या होता था, उसका परिणाम क्या होता था? आप सोचते थे मेरे माता-पिता ने मेरे को कितना बुरी तरह से रोक दिया, मेरे को काम नहीं करने दिया, या लोगों ने मेरे को कहा, मैं उपहास के डर से उस कार्य को नहीं कर पाया। अगर मेरे को ऐसी परिस्थितियाँ नहीं मिली होती, ऐसी ऐसी परिस्थितियाँ तब तरह की उस तरह की परिस्थितियाँ नहीं मिली होती, आज के आज की समझदारी वाली परिस्थितियाँ मिली होती, तो जहाँ ये सम्मान ले रहा है वहाँ मैं भी सम्मान ले चुका होता। क्योंकि उन लोगों को शायद एक ऐसी परिस्थितियाँ मिली घर के वातावरण से कि वो अपने को स्वयं को भली-भांति अभिव्यक्त कर पाए। जब वो अपने को अभिव्यक्त कर पाए तो धीरे-धीरे आगे बढ़ते चले गए और आज वो इस स्थिति पर बैठ गए हैं।
और इसका परिणाम क्या हुआ? आपका बहुत मन मलिन हो गया, आप बहुत दिन तक सोचते रहे, परंतु अब तो आप माँ-बाप बन गए। अब जब आप माँ-बाप बन गए तो आप क्या ऐसा कर पाएँगे? क्या आप चाहते हैं कि आपका बच्चा, आपका बच्चे का को आप अभिव्यक्ति का भली-भांति अवसर ना दें? अरे आपको अपने बच्चे को अभिव्यक्ति का भली-भांति अवसर देना है। आपको एक अच्छा माता-पिता बनना है। हमारी श्री अरविंदो सोसाइटी की आपसे यही मांग है कि आप एक अच्छे माता-पिता बने, अच्छे अभिभावक बने। उसके अंदर जो समय की मांग है, जो परिस्थिति की मांग है, उसी के, के अनुकूल उनके अंदर अभिव्यक्ति बन सके। तो अब एक सबसे बड़ी बात मुझे याद आती है कि एक लड़का रो रहा है, एकदम घर के माँ-बाप कहते हैं अरे क्या है, लड़की की तरह क्यों रो रहा है? अरे लो, ल, रोने की आवश्यकता क्या लड़कियों को ही होती है? क्या लड़का नहीं रो सकता? क्यों नहीं रो सकता? क्या उसके अंदर संवेदनाएँ नहीं है? क्या उसको कठोर बनना ही आवश्यक है? जब तक वो अपने एक्सप्रेशन को नहीं निकालेगा तो क्या वो हल्का हो पाएगा? उसे हमेशा भारी मन से रहना पड़ेगा। क्यों भाई? क्यों लड़का क्यों नहीं रो सकता? तो क्यों नहीं अभिव्यक्त कर सकता अपने दुख को, अपने सुख को, अपनी अपनी संवेदनाओं को क्यों नहीं अभिव्यक्त कर सकता? एक लड़की बहुत जोर-जोर से उछल-उछल कर सोफे पर कूद रही है, इससे इस चीज को उठा करके बना रही है, तो एकदम घर के लोग कहने लगते हैं अरे क्या है, लड़कों की तरह से उछल रही है, चुपचाप बैठ जा, एक जगह बैठ जा। तो क्या हुआ कि क्या लड़की नहीं उछल सकती? क्यों नहीं उछल सकती? वो बात बहुत पुरानी हो गई, बहुत अ, अ, बेमानी बात हो गई कि हम लड़कों को, लड़की कहती है नहीं मुझे तो बाजार से सामान लाना है, आप कहते हो क्यों जाएगी भाई, जब घर में लड़के बैठे हैं तू ही क्यों जाएगी? जब हम इस तरह की वर्जनाएँ बच्चे के साथ लगाते हैं तो उसकी स्थिति बहुत ही खराब हो जाती है। मुझे एक बार ना अपनी दादी की एक बात याद आती है कि मेरी दादी कहा करती थी कि बेटा जब अ, हमारे टाइम में हम छोटे होते थे तो उस समय खैर टीवी तो उस समय जब हम दादी से बात करते थे तब भी नहीं थे इतने, पर उससे भी पहले कोई रेडियो तक भी नहीं होते थे दादी के समय में। तो कहती थी क्या करते थे हमारे यहाँ कि लड़कियाँ कहीं बाहर ना जाएं, उनके कोई प्रेम प्रसंग ना बन जाए, कहीं वो गलत स्थिति में ना पहुंच जाएं, तो वो उनको दाल और चावल मिला करके छोटे-छोटे रख दिए जाते थे और कहा जाता था इनको अलग-अलग करो बैठकर, और वो उसमें ही सारा दिन लगती रहती थी। कोई छोटी-मोटी कढ़ाई बुनाई का काम दे दिया जाता था। मतलब उनको ऐसी व्यवस्था दी दी जाती थी कि उनका मन कहीं भटके नहीं, क्योंकि उनके ऊपर अत्यधिक गर्ज वर्जनाएं थी। उनकी फीलिंग्स को रोका जाता था। तो क्या था कि उन्होंने एक व्यवस्था तो दी, उसके अवरोध, उसकी संवेगात्मक स्थितियों को अवरोध देने के लिए एक व्यवस्था तो दी, परंतु उसका विकास नहीं दिया। और उसका विकास न देने के कारण उसका परिणाम एक नियम बन गए। लड़कियों को तो सहनशील होना चाहिए, लड़कियों को तो एडजस्टमेंट करना चाहिए, उनके विकास की बात कहीं पर भी नहीं की गई। उनका व्यवस्था दिए दी दी गई कि किस तरह से उनको अवरोध लगा दिया जाए, यानी उनको एक अभिव्यक्ति का माध्यम ही नहीं दिया, अभिव्यक्ति करने, अभिव्यक्ति क्षमता का विकास ही नहीं होने दिया। तो इस तरह से एक अजीब सी स्थिति होती चली गई। अब आपके साथ भी कहते हैं कि ये लड़का है या लड़की है, अरे ये लड़का है, आपकी संतान लड़का है या लड़की, ये सब पड़ोसियों को, अन्य लोगों को सोचने दो। अरे आप सिर्फ सोचो ये मेरी संतान है, मैं इसको ऐसा अभिव्यक्ति का, मैं इसके प्रति ऐसे अभिव्यक्ति का माध्यम बनूँगा या बनूँगी जिससे कि इसका समुचित विकास हो सके। तो अभिव्यक्ति का, जहाँ जिन बच्चों का की अभिव्यक्ति अधूरी रह गई, स्पष्ट नहीं हुआ, उनका दमन होता रहा, उनके वो एक द्वंद्व में ही जीते रहे कि मैं ये बात कहूँ या ना कहूँ, ये करूँ या ना करूँ। अगर आप सोचते हैं कि आपका बच्चा केवल आपके जैसा बने, हम्म, तो क्या कर रहे हैं आप? आप उसको दो कदम पीछे खींच रहे हैं, यानी उसको आप अभिव्यक्ति का माध्यम आप नहीं बन रहे और उसको पीछे की तरफ देख रहे हैं। और अगर आप उसके के प्रतिभा को, प्रतिभा रूपी बीज को अंकुरित करके उसके अनुसार आप उसको बना रहे हैं, तो आप उसको दो कदम आगे बढ़ा रहे हैं। अब निर्धारण आपको करना है, आपको सोचना है कि आप कैसे माता-पिता बनना चाहते हैं, पीछे पीछे की तरफ ले जाना चाह रहे हैं या उसको आगे की तरफ। क्योंकि जब आप पीछे की तरफ ले जाना चाहते हैं तो आप उसको डांटते हैं, धिक्कारते हैं, सम-, वर्जित, वर्जनाएं लगाते हैं। परंतु जब उस, आप उसकी प्रतिभा के बीज को अंकुरित करना चाहते हैं, उसको अभिव्यक्ति देना चाहते हैं, तो आप उसको एक भावी, भावी सुयोग्य, भावी जीवन के, सुयोग्य भावी जीवन के, के लिए, के, के लिए तैयार कर रहे होते हैं। अब निर्धारण आपके ऊपर है कि आप उसके के किस प्रकार के माता-पिता बन रहे हैं, आप उसके अच्छे माता-पिता किस प्रकार से बन रहे हैं, क्योंकि आपके माध्यम से भी ही स्पष्ट होगा कि लहजे बयां करते हैं कि परवरिश हुई है या पाले गए हैं, या आप अपनी संतान की अभिव्यक्ति के में, संतान में अभिव्यक्ति की क्षमता का विकास किस प्रकार से कर पा रहे हैं। और क्योंकि एक बार एक बहुत प्रसिद्ध लेखिका हैं, अभी उनका देहावसान हुआ, बहुत अच्छी कहानीकार भी है, मन्नू मन्नू भंडारी जी, उन्होंने एक बात कही कि आस्था से कही हुई बात और आस्था से किया हुआ कार्य सदैव वो दूसरे तक ना पहुँचे, ऐसा हो ही नहीं सकता, वो सदैव फलीभूत होता है। तो अब आपके ऊपर है कि आप अपने बच्चे को आस्था से उस बात, उसके साथ बात कर रहे हैं या उसके साथ आस्था से उसके साथ संलग्न हैं, तभी वह आप तक पहुंचेगा। अब आ जाइए जरा घर तक। जैसे कि मैंने बताया कि मैं बच्चे के विद्यालय जाने वाली बात भी नहीं करूँगी, अभी समुदाय में जाने वाली बात नहीं करूँगी, घर की ही बात करूँगी। एक कहावत है, पूत के पाँव पालने में पहचाने जाते हैं या होनहार बिनवान के होत चीकने पात। यानी एक ये निर्धारण होता है कि बच्चा प्रकृति से ही जब प्रारंभ होता है कुछ ना कुछ प्रतिभाएँ लेकर के अवतरित होता है। एक उसके अंदर से कुछ ना कुछ बीज रूप में विद्यमान है। जैसा कि हमारे श्री अरविंदो सोसाइटी का कहना है कि बच्चा बालक एक बीज है जिसके अंदर आपके सारे गुण विद्यमान हैं और उन बीजों को जो भी सब तरह के बीज के जो बीज है उसको फलीभूत करना, अंकुरण से लेकर के फलीभूत करने तक का काम किसका है? आप माता-पिता का, आपका अभिभावकों का। तो अब आपने ही, आपने उसको किस तरह से उसको अभिव्यक्त करना सिखाया, उस अपनी प्रतिभाओं को अभिव्यक्त करना सिखाया, ये आप पर निर्भर होता है। अब जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चे की दादी आकर कहती है, अरे देखो देखो इसकी उंगलियाँ तो बहुत लंबी लंबी है, ये तो जरूर चित्रकार बनेगा, हैं। दूसरा आकर के कहते हैं, दूसरी चाची ताई मामी या माँ कहते हैं देखो तो इसका कपाल कितना ऊँचा है, इसका मस्तक कितना ऊँचा है, ये तो बुद्धिमान है। तो ये उनकी कल्पना जो है, यानी दूसरी बात में कहो कि वो उनकी कामना होती है कि हमारा बच्चा कैसा बनेगा कि एक एक स्वस्थ बुद्धिजीवी और बुद्धि बुद्धिमान और एक स्वस्थ स्वस्थ नागरिक बनेगा। तो एक उनकी कामना होती है जो कि जो जो कि उनके व्यवहार में आती है और वो बच्चे के को हर चीज में उसका तुलना करते रहते हैं या बताते रहते हैं, देखो जी ये तो कैसे पीता है, ये मुस्कुराता कैसा है, कैसे खाता है, कैसे हंसता है, ये तो उसकी तरह से हंसता है, ये तो उसकी तरह से रोता है, ये किस तरह से क्रोध करता है, इसका तो गुस्सा वाकई अपने दादा की तरह से, अपने उसकी तरह से है। और इस तरह से उसके विषय में वो सोचते रहते हैं। और कई बार कहते हैं कि ये देखो ना ये कितने ढंग से चीजें रखता है, ये तो हर कोई कहेगा ये तो मेरी तरह से रखता है, कितना सफाई पसंद है, कितना सलीकेदार है।
और ये तो देखो कैसे-कैसे प्रश्न करता है, हैं? उसके माध्यम से जब वो प्रश्न करता है तो वो ये सारी चीज़ें उसकी जिज्ञासाएँ जो होती हैं वो उसकी अभिव्यक्तिकरण का ही एक माध्यम है कि बच्चा अपने को कैसे है। जो जितनी भी मैंने आपके को संवेगात्मक स्थितियाँ उसकी बताई, क्रियाकलाप अभी ज़िक्र किए, वो सारे के सारे क्या हैं, उसकी एक संवेगात्मक स्थितियाँ हैं, उसकी भावात्मक स्थितियाँ हैं, जिसके माध्यम से हम बच्चों को देखते हैं, उसके प्रति व्यवहार करते हैं। अब कई दूसरे, इसके विपरीत दूसरी जगह क्या होता है, कई बार हमने देखा कि हमारा बच्चा तो बहुत ही दब्बू हो रहा है, हैं? दब्बुओं की तरह से बैठा हुआ है, बिल्कुल दबा दबा, सहमा सहमा, डरा डरा, और या फिर बिल्कुल संकोची सा है, उससे कुछ पूछो, हम्म हम्म, किसी से कुछ कहना ही नहीं चाहता, करना ही नहीं चाहता, कोई बात ही नहीं मानना चाहता है। और दूसरी तरफ क्या कहता है कि एक ऐसा लगता है कि ये दमित है, है और हीन भावना से ग्रस्त है। अब उसको दमित, हीन भावना से ग्रस्त किसने बनाया है? ये सच देखा जाए तो इस ये आपका ही धर्म है कि ये बच्चा ऐसा क्यों हो रहा है, उसका क्या कारण है। कहीं हम ही तो स्वयं उसके कारण नहीं है कि हमारा बच्चा दब दब्बू हो गया, दमित हो रहा है, संकोची हो रहा है, हीन भावना से ग्रस्त है। इसका कारण क्या है? क्योंकि आप माता, आपके ऊपर पूरा का पूरा दायित्व हो जाता है। आपका जो व्यवहार है उसके प्रति क्या है वही आपको जानना आवश्यक है। आपको अपने अंतर मन में झांकना होगा, कहीं हम ही तो उसके कारण नहीं है, क्योंकि घोड़ा वही अच्छा होता है जिसका सवार अच्छा होता है, और परिवार वही अच्छा होता है जिसका मुखिया समझदार होता है। और आपको इस नाते आप अभिभावक हैं, आपको जानना होगा कि आपका क्रियाकलाप बच्चे के प्रति कैसा है, आप परिवार के मुखिया हैं, आपके अंदर कितनी समझदारी है, आप उसको समझदारी से बच्चे के को स्वीकार कर पा रहे हैं, उसको एक आकार दे पा रहे हैं। क्या आपने अच्छी तरह से जाना कि आपके बच्चे के अंदर कौन सी प्रतिभाएँ अंकुरित हो रही हैं? कभी आप देखते हैं, कभी आपने ध्यान दिया कि बच्चा दीवार पर क्या आकृति दे रहा है, क्या कर रहा है, हैं? आपने उसको डांट दिया, एक थप्पड़ लगा दिया, हम्म, क्या है, दीवार पर लिखते हैं क्या? बच्चा तो सहम गया, वो तो आकार देना नहीं सीखा, आपने उसको स्थिति परिस्थितियाँ ही नहीं दी, वो तो दीवार पर बनाना चाह रहा था, उसके अंदर तो इच्छाएँ थी, अभिव्यक्ति चाह रहा था, पर आपने रोक दिया। वो गाना गा रहा है जोर जोर से, कुछ भी गलत सलत गा रहा है, आपने कहा अबे पागल हो रहा है क्या, है सारे दिन इतनी जोर जोर से रह रहा है, इतनी जोर जोर से बोल रहा है, ये घर है, घर में कोई इस तरह की बातें नहीं होती, घर नहीं। और अगर उसने कह दिया कि कोई बच्चा जो है कोई छोटी-छोटी तुकबंदी बना रहा है, आपने उस पर क्या पागलों की तरह से कुछ ना कुछ बोलता ही रहता है, चुप रहा कर, हैं? और किसी बच्चे ने कोई ऐसे मज़ेदार चुटकुला सुनाया या कुछ है कि इसके पास तो बस बेवकूफ़ है, ये तो ऐसे ही काम करता है इसे। और बच्चा खाने के बारे में पूछ रहा है, क्या बनता है, कैसे बनता है, मम्मी मैं तो खाना, लड़का जो है खाना बनाने पहुँच गया, मम्मी ने एकदम झड़ गया, हट लड़के खाना नहीं बनाते, कहीं लड़के भी कोई खाना बनाते हैं, ये काम तो लड़कियों का है। अरे किसने कह दिया कि लड़के खाना नहीं बनाते हैं, लड़के भी खाना बना सकते हैं। और ज़्यादातर देखो कि खैर ये विषय अलग हो जाएगा, हम दूसरी तरफ जाते हैं। तो अब आपने क्या कहा कि उसके अंदर उस बातों को ध्यान से देखा ही नहीं, उनकी प्रतिभाओं को आप देख ही नहीं रहे, उसको अभिव्यक्त करना चाह ही नहीं रहे, बल्कि आप जो पहले से आपके अंदर एक हठधर्मिता बनी हुई है उसी को स्वीकार करके आप बच्चे को धिक्कार रहे हैं, आप उसको डांट रहे हैं और उसको आगे बढ़ने ही नहीं देता दे रहे हैं। देखिए सबसे बड़ी बात है, a perfect day when the soul smile. एक अच्छा दिन वही होता है जब हमारी आत्मा मुस्कुराती है। क्या आपने अपने बच्चे को चाहा कि उसकी जो आत्मा है वो मुस्कुराए, हंसे, प्रस्फुटित हो, प्रफुल्लित हो, हैं? आपने तो वो दिन दिया ही नहीं। अगर आपने वो दिन नहीं दिया तो आप देखोगे कि बच्चा जो है उससे पहले ही, खिलने से पहले ही मुरझा जाएगा। अब हमारे बच्चे की जो स्माइल है वो भली प्रकार से एक्सप्रेस हो सके, हमारे बच्चे की जो प्रतिभा है वो भली प्रकार से एक्सप्रेस हो सके, दमित होकर ना जिए, स्थिर हो, सुखद हो, संतुलित हो और साथ-साथ उसके वो आनंदपूर्ण हो, ना कि प्रेमपूर्ण। क्योंकि प्रेमपूर्ण तो तब होगी जब आप प्रेम देंगे, परंतु जब आप विकास के अवसर देंगे तो आनंदित होगा, क्योंकि उसकी प्रतिभाओं का विकास हो रहा है, उसको एक्सप्रेस करने का मौका मिल रहा है, उसकी अभिव्यक्ति क्षमता का विकास हो रहा है, तो वो कैसा होगा? आनंदपूर्ण होगा। तो आप चाहते हैं उसको आनंदपूर्ण हो, क्या आपने ऐसा उसको माहौल दिया? आपने अपने माध्यम से उसके अभिव्यक्ति का विकास किया, उसकी प्रतिभाओं को स्वीकार किया? हुँ? नहीं ना। तो फिर उसे अगर आप उसकी समस्त ज्ञानेंद्रियों का उचित विकास कर पाते, उचित रूप दे पाते, तो क्या होता कि आप आप जो है उसको एक स्वस्थ दृष्टिकोण दृष्टिकोण दे करके उसको विकसित कर पाते, उसको एक अच्छा स्वस्थ नागरिक बना पाते। यदि आप इसके विपरीत करते हैं तो आप गलत करते हैं। देखिए सबसे बड़ी चीज है इस जीवन में आत्मविश्वास। क्या आपने उसको आत्मविश्वास दिया? उसके उसके प्रतिभाओं के को आकार देने वाले माध्यम बने, उसकी अभिव्यक्ति के माध्यम बने, या उसकी प्रतिभाओं को आपने आकार दिया? या अब है, आपके घर में बच्चा है, बच्चे ने आपको देख करके किसी बात पर कहा, पापा आप बहुत गंदे हो, मम्मी आप बहुत गंदी हो। आपको बहुत बुरा लगा और आपने जैसे ही सुना तड़ाक से एक थप्पड़ दे दिया या डांट दिया, बोलने की तमीज नहीं है, बड़ों से ऐसे बोलते हैं। पर आपने कहीं जानने की कोशिश की कि बच्चे ने आपको ऐसा क्यों कहा? देखिए, अगर आप जरा तह तक जाएं तो क्योंकि बच्चा आपसे बहुत प्यार करता है, अपनी माँ से भी और पापा से भी सबसे ज़्यादा प्यार करता है। वो चाहता है मेरी मम्मी और पापा का आचरण ऐसा हो जो बहुत अच्छा हो, बहुत सुंदर हो। तभी उसने कह दिया गंदा, आपने कुछ भी नहीं सोचा। तो वो उसमें जब आप इतना सा नहीं सुन सके तो फिर आपको बच्चा क्यों सुनना चाहेगा? आप कई बार कहते हैं ये तो कहीं सुनता ही नहीं, ये तो मेरी बात सुनता ही नहीं। आखिर क्यों सुने वो आपकी बात? आपकी बात सुनेगा तो आप तो उसको धिक्कार रहे हैं, डांट रहे हैं, डपट रहे हैं, तो वो आपकी बात को सुनना ही क्यों चाहेगा? वो तो बिल्कुल नहीं सुनना चाहेगा। या तो एक आपने एक माहौल बना दिया, बड़ों के साथ जवाब नहीं देते, तो वो आपके सामने खड़ा है, आप डांटे जा रहे हैं, वो इधर उधर देख रहा है, कभी नीचे को देख रहा है या कुछ है, आपकी बातों को वो स्वीकार नहीं कर रहा। तो आपने उसको अभिव्यक्ति क्षमता कहाँ से दी? आपने तो उसकी अभिव्यक्ति क्षमता को नकार दिया और उसको एक तरह से दमन दमित करके आपने उसके अंदर की एक एक अंदर की कहना चाहिए आकांक्षा को बिल्कुल दमित कर दिया और वो आगे से पुष्पित पल्लवित हो ही नहीं सकता। तो क्योंकि वो एक बीज है, एक ऐसा बीज है जो चाहता था खिलना, परंतु आपने उसको खिलने नहीं दिया। अब कई बार ऐसा होता है कि आप बच्चा जो है आपसे कोई प्रश्न पूछ रहा है, जब आपसे उसने प्रश्न पूछा तो आपने सीधे सबसे बोला, भैया मैं तो इससे परेशान हो गया, क्या बेवकूफ़ी भरे प्रश्न करता रहता है, कोई प्रश्न है, ये तो बेवकूफ़ है, हैं? गधा है, पागल है। उसने क्वेश्चन कर दिया, ये जो है वो मछली तो पानी में तैरती है, परंतु गधा क्यों नहीं तैर रहा है? तो क्योंकि आपके पास तो जवाब नहीं है, आपने झटके से बच्चे को डांट दिया, डपट दिया, आपने उसे समझाने का कोशिश की, हम्म, उसको तो सीधे कह दिया पागल है, गधा है, अच्छा बैठ जाइए, बिना बात मुझसे मत बोला कर, मुझे डिस्टर्ब मत कर। तो क्या हुआ, आपने उसको दमित कर दिया। अगर इसकी जगह ही आप उसको एक अभिव्यक्ति का क्षमता देते, उसकी जिज्ञासा का शमन करने की कोशिश करते, यदि आपको उसके प्रश्नों का उत्तर नहीं आता तो आप क्या कहते हैं उसे आश्वासन देते कि बेटा मैं बताऊंगा, जरा ये बात मुझे पता नहीं है और मैं गलत आपको बताना नहीं चाहता, अरे मैं तो आपके माध्यम से ही सीख रहा हूँ, हैं, मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो क्या होता कि वो बच्चा आपके प्रति विश्वास लेकर देता, आपके प्रति उसके अंदर आस्था होती। अब यहाँ तो आपने डांट करके आस्था का तो नाम ही नहीं, बल्कि अब बच्चे को आपको चाहिए कि आप बच्चा बच्चे को प्रोत्साहित कर करें कि कविता सुना, क्योंकि कविता एक ऐसे है, कविता उसे कहने का यत्न करती है। कविता जब बच्चा कहता है तो उसे कहने का क्या यत्न करती है जिसे कहा नहीं जा सकता। कविता के माध्यम से आप अपनी दमित बातों को बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट कर सकते हैं, अपनी भावनाओं को स्पष्ट कर सकते हैं। अब बच्चे ने आपके सामने जब कविता सुनाई तो वास्तव में उसके अंदर अभिव्यक्ति का की क्षमता का विकास हुआ। उसने कोई कहानी सुनाई तो उसकी अभिव्यक्ति की क्षमता का विकास हुआ। उसने जाना कि समाज में क्या होता है और मुझे क्या करना चाहिए, और उसके साथ-साथ उसने उस अन्वेषण की क्षमता को भी जाना। वो अगर वो कहानी सुना रहा है तो आप उसकी कहानी को भली प्रकार सुनिए। वो अगर कोई चुटकुले सुनाना चाहता है, चुट सुनाना है तो आप उसको भली प्रकार सुनिए और हंसिए उसके ऊपर से उसके अ, अ, प्रतिक्रिया, अच्छी सी सुखद प्रतिक्रिया उसको दीजिए। तो ये और साथ-साथ अगर घर में बैठे हुए एक वातावरण बनाइए कि तुकबंदी अगर उसको अच्छी लगती है तो काफ़िया का वातावरण बना दिए, हैं? तुमने ये आज तो दाल बनी क्या खास, हैं? वो च, च, ये ये तो बनी मेज़-पोश तो बना है, बन गया ब, बना है कपास का का मतलब मैंने तो नहीं बनाया, मैंने ऐसे ही साधारण ढंग से कहा कि आप उसमें एक तुकबंदी बना सकते हैं। तो एक वातावरण हो जाता है, एक वातावरण आनंदमय वातावरण बनाता है, आपके बच्चे की अभिव्यक्ति की की क्षमता को बढ़ाने वाला होता है। अगर आपने ऐसा कर दिया तो क्या बात है, आपसे अच्छा अभिभावक कोई नहीं है। आपने उसकी अभिभाव अभिव्यक्ति क्षमता को बढ़ा दिया, आपने उसके पंखों को उड़ान दे दी। और साथ-साथ कहते हैं जिसकी भाषा में सभ्यता होती है उसके जीवन में भी भव्यता होती है। क्या अगर आपका बच्चा, आपने उसकी भाषा को एक सभ्यता का एक आचरण, क्योंकि बच्चा तो कर रहा है, आपने उसको संशोधित कर दिया तो उसकी अभिव्यक्ति क्षमता का विकास हो गया, तो भाषा में सभ्यता हुई और उससे ही उसके जीवन में भव्यता आ गई। तो उसके माध्यम से हमने एक तरीका बच्चे को दिया, उसकी अभिव्यक्ति क्षमता का विकास कर दिया, जिससे कि उसके गण गुणों को विस्तार मिला और आगे चलकर किसी न किसी सम्मानित पद पर वो पहुँच गया। अब आपने उसकी क्रियाशीलता, जैसे अभी मैं दीवार की भी बात कर रही थी आपसे कि बच्चा दीवार पर वो पेंसिल से, पेन से लाइन खींच रहा है, आपने उसको डांटा, झटका और एक आध चांटा लगा दिया, अरे अभी तो पेंट कराया, तूने इसको खराब कर दिया। अरे काश आपने उसकी क्रियाशीलता के लिए व्यवस्था बनाई होती। मान लीजिए किसी जगह पर उसके को ज़मीन पर कोई स्पेस दिया होता या कहीं टाइल्स जहाँ लगी हुई हैं, बाथरूम में टाइल्स लगी हुई हैं, उस पर उस को आपने स्केच पेन दे दिए, कलर दे दिए कि बना, इस पर बना। उसकी क्रियाशीलता को तो बढ़ावा मिला और साथ ही साथ वो समझ गया कि घर के पेंट को हमें नहीं करना चाहिए। आपने उसकी अभिव्यक्ति को स्पष्ट कर दिया। अब वो बैठा हुआ है, बच्ची आकर के कह रही कह रही है, मम्मी मैं खाना बनाऊँगी। आपने कहा नहीं नहीं खाना नहीं बना, मेरे को देर हो रही है। अब बच्ची ने अपने आप ही चावल निकाल लिए, अपने आप ही ये आटा लिया कि मैं तो आज आटा गूंथूँगी। उसने सारे में आटा फैला दिया और उसमें कर दिया। तो जो है थोड़ी देर में आप आकर के चीखती हैं, अरे ये क्या कर रही है, मेरे तो काम बढ़ा दिया। काश अगर जब वो बच्ची कह रही थी आप उसके लिए व्यवस्था बना देती, आप उस टाइम उसको इतना सा आटा देती, थोड़ा सा पानी देती और कि देखो ऐसे गूंथा जाता है आटा, और वो करती, थोड़ा आटा ही तो खराब होता, परंतु उसकी क्रियाशीलता को तो बढ़ावा मिलता। अब बच्चा बैठा हुआ है कि बैठ करके कागज को कटिंग कर रहा है फटाफट और सारे में फैल रहा है। आप उधर से आई या आए, अरे घर में मेहमान आने वाले हैं, इसने तो यहाँ फैला रखा है, पता नहीं इसको तो यह है काटो पीटो इसको खराब करो, यही करना, यही काम है इसका, चल उठा इसे, ऐसा घर गंदा कर रखा है। अरे आपने उसको सम पूछा नहीं कि वो क्या बनाना चाहता है, चल मैं तेरे साथ करूं, मैं तेरी हेल्प कराऊं, क्या बनाना चाहता है। काश अगर वो कहा जाता तो आपने उसकी एक अभिव्यक्ति क्षमता का विकास कर दिया होता। अब आपने क्या किया कि अगर बच्चा चावल से कुछ कर रहा है, आपने क्या किया, थोड़ी सी सूजी या आटा लिया, एक ट्रे में या थाली में रख कर दिया और उसमें उससे आकृति बनवाती रही, ये ए है, ए है, फूल है, या ये चाँद तारे ये सब हैं। अगर वो उसे बनाते तो बच्चा भी उसमें आनंदित होता और उसको करता रहता। और मान लीजिए आप मिट्टी में बच्चे को ले गई, मिट्टी से उससे घरौंदे बनवाइए। आप लोगों ने भी बहुत बनाए होंगे, आपसे पेड़ मतलब मैं तो पिछली पीढ़ी की हूँ, उन्होंने भी, हमने भी बड़े, हमें बहुत अच्छा लगता था कि मिट्टी ली, अपने पैरों पे थपकी और धीरे से पैर को निकाला, एक प्यारा सा घर बन गया, हम खुश हो गए, देखो हमने तो एक निर्माण कर लिया अपने घर का। तो मिट्टी से आप नई नई चीजें बनवा सकती हैं। पौधा रोपण आपने कराया तो उसके अगर आप उसको पौधारोपण कराते तो आपसे एक फूल का पूरी की पूरी संरचना ज्ञात हो जाती है, उसकी अभिव्यक्ति की क्षमता का विकास। अब वो ऐसे जानेगा कि किस तरह फूल विकसित होता है, किस तरह से उसमें फल दिखते हैं, लगते हैं और किस तरह से हम खाते हैं। तो जब आपने पौधारोपण कराया तो उसकी क्रियाशीलता को बढ़ावा मिला। और जो है बच्चा, अब बच्चा खाना बनाने, लड़का खाना बनाने लगा तो आपने डांट दिया, अरे खाना लड़के नहीं बनाते, लड़कियाँ बनाती हैं। अरे भाई लड़कियाँ क्यों बनाती हैं, लड़के भी तो बनाते हैं, इतने बड़े बड़े शेफ क्या खाना नहीं बनाते। लड़का मेहंदी लगाने लगा, आपके साथ साथ बैठ के, तो आपने डांट दिया, हाँ हाँ कैसा पागल हो रहा है, लड़की लड़का होते हुए मेहंदी लगा रहा है। अरे क्यों नहीं लगा सकता? क्या उसको अलंकार करने की क्षमता नहीं है? क्या वो अलंकार नहीं कर सकता? कि सजाना, किसी चीज़ को सुंदर बनाना, क्या उसके उसका कार्य नहीं हो सकता? लड़की का ही क्यों हो सकता है? अब लड़कियाँ भी वैज्ञानिक रूप में अगर देखा जाए, कोई भी चीज़ है वो सोचती हैं इसको ऐसे कर दिया जाए, इसको ऐसे कर दिया जाए, घर के बल्ब फिट करने का काम है, हीटर खराब हो गया उसको ठीक करने का काम है। अगर लड़की करना चाहती है तो क्या आप ये कहेंगे कि नहीं? अगर आप ऐसा कहते हैं कि ये तो लड़के का ही काम है, तो आप बहुत गलत करते हैं। आप उसकी क्रियाशीलता को को घटा रहे हैं, उसको दमित कर रहे हैं, उसकी इच्छा को। उसके अंदर जो प्रतिभाएँ अंकुरित हो रही हैं उसको पल्लवन दीजिए, उसको स्पष्ट करके उसको मुखरित होने का अवसर दीजिए। ये काम केवल अभिभावक का है। इसी तरह बच्ची जा रही है सब्जी खरीदने, आपने कह दिया नहीं नहीं तू सब्जी नहीं लाएगी, घर में भाई बैठा है वो ही लाएगा। अरे क्यों, वो क्यों नहीं ला सकती? वो भी तो उसके अंदर आत्मविश्वास पैदा करिए। उसको वो कहती है कि मैं तो कराटे सीखूँगी, तो आप कहती हैं नहीं नहीं क्या करेगी ये, लड़ाई झगड़े के काम हमें नहीं चाहिए। अरे उसके अंदर जो जो एक गुण प्रस्फुटित हो रहा है उसको आकार दीजिए, उसको जरूर भेजिए। नृत्य भी करती है वो, अगर नृत्य लड़का भी कर सकता है, नृत्य लड़की भी कर रही है, तो कराटे भी सीख सकती है, क्यों नहीं सीखे? उसे अवश्य सीखने देना चाहिए। तो आप अगर उसे धिक्कार देंगी, वर्जनाएं देंगी, तो उसकी अभिव्यक्ति क्षमता नष्ट हो जाएगी, दमित हो जाएगी। उसी के साथ साथ एक सबसे बड़ी चीज है, जब बच्चा खाना खाता है, जब बच्चा खाना खाता है तो आप अक्सर कई बार डांटते हैं, ऐसे नहीं खाओ, ऐसे नहीं खाओ। देखो बच्चा कई, उसकी सारे ज्ञानेंद्रियां खाना खाते में काम करती हैं और उसके माध्यम से अभिव्यक्ति होती है। सबसे पहले देखो कानों ने सुना क्या खाना बना, उसके बाद नासिका ने सूंघा कैसा खाना बना है, क्या खुशबू आ रही है, इसके अंदर क्या इंग्रेडिएंट मिले हुए हैं, क्या मसाले हैं, क्या चीज़ें हैं, कैसे बनी है। उसके बाद उससे पहले ही पूर्व उसकी आंखों ने देखा ये ये चीज़ें बनी है, उसने देखा। उसके बाद उसने चखा, स्पर्श उसका हुआ, और उसके बाद उसने एकदम बोला कि अरे वाह क्या खाना बना है। तो वो एक उसकी अभिव्यक्ति थी, उसने अभिव्यक्त किया कि खाना वास्तव में अच्छा है। कई बच्चे ऐसे भी होते हैं चुपचाप खाना खा के उठ के चले जाते हैं, क्योंकि आपने उसको अभिव्यक्ति करने का, अभिव्यक्त करने का मौका ही नहीं दिया। आपने पूछा नहीं खाना में कैसा स्वाद है, कैसा है, क्या नमक तुम्हें कम लगा या कुछ। तो ये छोटी सी बात है, एक प्रारंभिक रूप से घर में से सिखा दी जाती है कि भोजन में भी अब भोजन भी अभिव्यक्ति का एक बहुत बड़ा माध्यम हो सकता है।
और ज क्या कहते हैं, और एक सबसे बड़ा चीज़ जो मैं आपको कहना चाहती हूँ, स्पर्श। बच्चा आ रहा है भागता हुआ आपके पास और आपसे लिपट गया, पापा यहाँ, अरे अरे ठीक है, मेरी साड़ी गंदी हो जाएगी, मेरे कपड़े गंदे कर दिए मेरे, हैं कैसे चिपट के आ जाता है, कैसे ये। पर अगर इसके विपरीत आप उसको प्यार से सहलाती हैं और प्यार से कहती हैं, मेरा बच्चा चल अभी तुझे साफ सुथरा कर देती हूँ, है ना, गंदा नहीं, अभी ठीक करती हूँ। आपने झिड़का नहीं होता और उसे प्यार से कहा होता तो वो आपसे आपके स्पर्श के लिए तरसता है। आप नहीं जानते स्पर्श के माध्यम से बच्चा आपका बहुत अपना हो जाता है, उसके अंदर अभिव्यक्ति बहुत कुछ आ जाती है। अब आपने, आप ही तो ऐसे हैं, माँ बाप आप ही तो ऐसे हैं जो बच्चे को गुड टच और बैड टच की, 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 की अनुभूति को बता सकते हैं कि ये जो टच किसी ने किया है ये गंदा टच था, ये जो टच था ये अच्छा टच टच था। एक पिता का टच और एक दूसरे पुरुष का पुरुष का या किसी का भी जो एक टच हमें सहलाने, गुस्से वाला टच भी हमें पता चल जाता है, प्यार वाला टच भी हमें पता चल जाता है। तो स्पर्श की अनुभूति अगर आपने उसको बता दी उसके अभिव्यक्ति के माध्यम से, तो वो आपकी बच्ची या बच्चा आपसे बड़े आराम से बताएगा, मम्मी मुझको बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, उसके उन्होंने जिस तरह से मुझे स्पर्श किया वो मुझे कुछ अच्छा सा महसूस नहीं हुआ। तो उस स्पर्श की अनुभूति को अगर वो अभिव्यक्त कर पाता है तो वो उस समस्याओं से जो आने भविष्य में उसके सामने समस्या बहुत आराम से बच पाता है। परंतु वो अगर अभिव्यक्त नहीं कर पाया अपनी बात को, बच्चा आपकी संतान अभिव्यक्त नहीं कर पा रही, तो क्या है कि वो उस दलदल में, उस समस्याओं के दलदल में फंसती चली जाएगी और आपके सामने आपका जीवन, आपके संतान, संतान रूपी जीवन धीरे धीरे पतन की गर्त में चलता चला जाएगा या समाप्त प्राय होता चला जाएगा। एक जरा सा उसको सुखद लगता है, आपने उसको सल, तो उसके अंदर अभिव्यक्ति क्षमता की क्षमता का विकास हो गया। उसी तरह से बच्चा, आप बच्चे को कहीं घुमाने लेकर गए, उसके बाद आपने बच्चे से पूछा आपको कैसा लग रहा है, हैं, इसे क्या फील कर रहे हो? तो बच्चा कुछ तो बता पा रहा है, कुछ नहीं बता पा रहा। तो आपने उसको बताया कि देखो धरती ऐसी होती है, पत्ते पत्तों की शीतल मंद सु, सु, समीर कितनी प्यारी लगती है, कि सुगंध कितनी अच्छी लग रही है, देखो ये पहाड़ ऊंचे ऊंचे कैसे लग रहे हैं। या फिर आपने घर के फलों को ही दिखाया, सब्जी खरीदवाने लेकर के गए और उसके माध्यम से बच्चे से पूछा आपको क्या अच्छा लग रहा है, लाल लाल टमाटर अच्छे लग रहे हैं, देखो खीरा कैसे हंसता हुआ दिखाई दे रहा है, काटो तो ऐसे लगता है जैसे हंसते हुए इसके दांत दिखाई दे रहे हैं। तो वो जो बच्चा है धीरे धीरे अभिव्यक्ति का माध्यम सीख जाता है। जब किसी भी चीज को बच्चा देखे, उससे आप पूछें, उसे बताएं और उसके साथ साथ उसके फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना सिखाएं उसे कि उसको क्या फील हो रहा है। तो वो देखने से भी उसको होता है। और जब बच्चा ऐसे ही आप किसी समारोह में बच्चे को लेकर गए तो उसके वहाँ पर भोजन बन रहा है, तो आप उससे बच्चे से कहते हैं कितनी अच्छी खुशबू आ रही है पापा, ये ये चीज़ें बन रही हैं। तो क्या है, आपने उससे पूछा सुनते में, इसमें बताओ क्या-क्या पड़ा होगा, इसमें क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो क्या हुआ, उसके अंदर एक अभिव्यक्ति का माध्यम उसका विकसित हुआ, आप अभिव्यक्ति के माध्यम बने और उसके अंदर क्षमता का विकास हुआ। जब उसके अंदर क्षमता का विकास हुआ तो देखिए वो जब अभिव्यक्त करना सीख जाता है तो नई-नई बातों को सोच पाता है, कह पाता है। कई बच्चा सोच पाता है पर कह नहीं पाता, तो क्या होता है, उसका परिणाम बहुत ही दुखद हो जाता है। परंतु जिस बात को वो भली भांति अभिव्यक्त कर पाता है, कह पाता है, तो उसका परिणाम बहुत ही सुखद हो पाता है। अक्सर हम कह देते हैं अरे नहीं नहीं ऐसे नहीं करो, ये नहीं करो, हैं, तो क्या कहेंगे लोग, क्या कहेंगे, इस बात के डर से आप बच्चे को अलग-अलग बैठाते रहते हैं, उसकी अभिव्यक्ति करने का उसको मौका नहीं देते। तमीज़दार लोगों की सबसे बड़ी कठिनाई ये है कि उस हजारों बातें दिल में रह जाती हैं, क्योंकि हम तो तमीज़ है, ये तमीज़ नहीं है, ये तमीज़ नहीं है, इस चक्कर में हम बच्चे को अभिव्यक्ति का मौका नहीं देते और उसकी बहुत सारी प्रतिभाएं और बहुत सारी बातें उसके दिल में ही हो गई और वो बच्चा कुंठित हो गया। जब बच्चा कुंठित हो गया तो आपकी संतान समाप्त प्राय हो गई, यानी वो सिर्फ सशरीर है, मानसिक रूप से से संवेदना के रूप से वो बिल्कुल व्यर्थ है, वो एक गुलाम की तरह से हो गई है। कहते हैं ना, जब अगर आपका बच्चा कोई प्रश्न नहीं करता है, तो जो प्रश्न नहीं करता है तो समझो कि वो मूर्ख है, और जो प्रश्न जिसके जेहन में ही प्रश्न नहीं उठते तो वो गुलाम है। यानी कि अगर बच्चा जिज्ञासा से आपसे प्रश्न नहीं पूछ रहा तो वो वो सिर्फ आपके ही अनुचर कर अनुसरण कर रहा है। आपने कह दिया नहीं यही होगा यही होगा, तो बच्चा तो प्रश्न कर ही नहीं पाएगा डर की वजह से। तो यानी वो प्रश्न इसलिए नहीं कर पा रहा क्योंकि वो आपका गुलाम है। आप अपने बच्चे को गुलाम बनाना चाहते हैं, हैं? या एक स्वस्थ स्वस्थ नागरिक बनाना चाहते हैं? तो यही बातें हैं कि हम अ, अ, अगर, अगर आपके रिश्तेदार बार-बार ये कहते हैं कि आपका बच्चा ऐसा कर रहा है वैसा कर रहा है, आप उनसे सीधी कहिए ओए हम अपनी नज़र में अच्छे हैं तो हमने किसी की नज़र का ठेका नहीं ले रखा, आपकी तरह से हम नहीं चलेंगे बल्कि हम अपनी तरह से चलेंगे। हमारा बच्चा हमारे ढंग से चलेगा, हम उसको अपनी तरह से ही अनुकूल वातावरण देंगे, अपनी परि, उसकी घर की परिस्थितियों के अनुसार उसको अभिव्यक्त करने का, का की क्षमता का, उसकी अभिव्यक्ति की क्षमता का विकास करेंगे हमेशा, क्योंकि life is a one time one time offer, use it. मतलब ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा। और आसमां में मत ढूंढ अपने सपनों को आ, को सपने हमेशा ज़मीन पर ही होते हैं। इसलिए इन सब बातों के कारण के को और इसी अभिव्यक्ति हमने किया संतान में अभिव्यक्ति का विकास, इसी का दूसरा भाग जो कि वो हम अगले सेशन में कल तो नहीं बता पाएँगे, कल यहाँ पर वो चुनाव के, विधानसभा के चुनाव होंगे, इस कारण से कल हम नहीं आ पाएँगे। तो इसलिए हम परसों आपको कि बच्चा जब शैक्षिक जगत में जा रहा है और समाज में प्रवेश कर रहा है, उस समय उसकी अभिव्यक्ति क्षमता का विकास किस प्रकार हो सके, इसको बता को बताएँगे। और इसके साथ साथ ही मैं आपसे अब अनुमति चाहती हूँ और आपका बहुत बहुत सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। यदि इसमें आपको कोई आशंका है, अब कठिनाई है, तो कृपया आप अपने शेयर कर सकते हैं और भली भांति पूछ सकते हैं। नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको कोई किसी प्रकार की शंका है तो आप इस स्पेशली कमेंट बॉक्स में, चैट चैट चैटर बॉक्स में डाल करके हमें भेजिए। हम अवश्य रूप से, आवश्यक रूप से आपकी शंका का समाधान करने का प्रयत्न करेंगे। धन्यवाद।